तो आज का वीडियो में हम आ, एक इम्पोर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन का discus करने वाले हैं SQL Server में। आ, तो ये क्वेश्चन जो है जैसे कि आपको हमेशा पूछा जाता है कि nth highest salary यानी टॉप अगर आपको टॉप हाईएस्ट सैलरी निकालनी है तो आप कैसे निकालेंगे सीक्वल्स में, SQL Server में। तो इसी क्वेश्चन का हम आज discus करेंगे और उसका प्रैक्टिकल करके देखेंगे कि हम कैसे निकालेंगे। और इसमें हम आपको आ, कुछ ट्रिक बताएंगे कि आ, किसको याद रखने से आप उसको परफॉर्म कर सकते हैं। तो आ, आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साइड में जो बेल आइकन आएगा उस पर ऑल ऑल नोटिफिकेशन पे डाल दीजिएगा, ताकि फ्यूचर में दो जो भी वीडियो हम अपने चैनल पे अपलोड करें उसका आप लाभ उठा पाएँ। तो चलिए देखते हैं। जैसे आप देखिए कि आपको किसी भी इंटरव्यू में आप पार्टिसिपेट करते हैं तो उस इंटरव्यू में सबसे पहले आपको पूछा जाता है कि यदि आपका पास एक एम्प्लॉय टेबल है और उस एम्प्लॉय टेबल से आपको फर्स्ट हाईएस्ट सैलरी या सेकेंड हाईएस्ट सैलरी या थर्ड हाईएस्ट सैलरी निकालनी है तो आ, कैसे निकालेंगे। फर्स्ट हाईएस्ट सैलरी निकालना कोई भी इशू नहीं होता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है। लेकिन जब आपसे पूछा जाता है कि थर्ड हाईएस्ट सैलरी आपको निकालना है या फोर्थ हाईएस्ट सैलरी या फिफ्थ हाईएस्ट सैलरी निकालनी होगी तो इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम आ जाती है जो बहुत किसी को कंफ्यूजन हो जाता है कि कैसे निकालें। जैसे हमको अगर हम बोला जाए कि फर्स्ट हाईएस्ट सैलरी निकालने के लिए तो आ, मैं क्या करूँगा, टॉप लिख दूंगा, टॉप वन को निकाल लूँगा और यहाँ पे आ, मैं जो करूँगा कि order wise order by salary हम मैं डिसेंडिंग ऑर्डर में कर दूंगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मेरा सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ आया है, यानी सबसे मतलब टॉप यही है, सबसे बड़ा यही है, ठीक है। तो ये हमको मिल गया है। लेकिन हम ही को अगर बोले कि सेकेंड हाईएस्ट सैलरी और थर्ड हाईएस्ट सैलरी निकालनी है तो उसको कैसे निकालेंगे, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपको ये चीज़ याद रखना है, don't don't tell any one, ये चीज़ को याद रखिएगा, ठीक है। इसको शॉर्ट में हम कहते हैं डोंट टेल एनी वन, ठीक है। हम मैं इसी के ऊपर पे क्वेरी लिखूंगा, आप देखिए, ठीक है। जैसे मुझे टॉप निकालनी है तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, अपना एम्प्लॉय को पूरा लूंगा, तो मैं एम्प्लॉय का आईडी चाहता हूँ, एम्प्लॉय का नेम चाहता हूँ और सैलरी चाहता हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ हमारा है। यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे सबसे पहले सबसे ज़्यादा seventy thousand, sixty thousand, thirty, twenty eight, twenty five और फिफ्टीन है, ठीक है। तो अब क्या करना होगा, मुझे यहाँ पे टॉप लिखनी होगी, ठीक है। टॉप वन मैं लिखता हूँ और इसे मैं सब क्वेरी बनाऊंगा, ठीक है। सेलेक्ट फ्रॉम इतना।
इसको मैं सब क्वेरी बनाऊंगा। सब क्वेरी बनाने के बाद इस पर मैं ऑर्डर वाइज चलाऊंगा, order by salary ascending order, ठीक है। इसका मैं एक नाम दे देता हूँ, सही रहेगा, और इसे मैं कॉपी कर देता हूँ। इसे इसको मैं आ, आपको मैं पूरा बताऊंगा कैसे मैंने कर, कैसे मैं कर रहा हूँ। तो आप देखिए, डोंट टेल एनीवन का मतलब होता है सबसे पहले आपको जो डिसेंडिंग ऑर्डर में लेना है, तो आप यहाँ पे देखिए मैंने इसे डिसेंडिंग ऑर्डर में लिया हूँ, ठीक है। टॉप, मुझे अब टॉप लेना है, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने टॉप लिया हूँ। उसके बाद आप देखिएगा कि मैंने फिर उसको असेंडिंग ऑर्डर में किया हूँ, टोटल को असेंडिंग ऑर्डर में किया हूँ, ठीक है। और यहाँ पे जो है आपका ये होता है अदर, मतलब ऑप्शनल होता है जो यहाँ पे होता है कितना आपको चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं सर्च करूँ तो मुझे फर्स्ट हाईएस्ट सैलरी आएगा। अगर मैं सेकेंड हाईएस्ट सैलरी चाहता हूँ तो यहाँ पे टॉप वन के जगह पे टॉप टू करूँगा तो मुझे सेकेंड हाईएस्ट सैलरी मिल गया। यहाँ पे आ, जब मैं थर्ड चाहता हूँ तो थर्ड हाईएस्ट सैलरी मिल जाएगा। यदि यहाँ पे मैं फिफ्थ चाहता हूँ तो फिफ्थ हाईएस्ट सैलरी मुझे मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही आप आ, कोई कितना भी हाईएस्ट सैलरी आप निकाल सकते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो इसको हम nth highest salary बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या किया कि एक सिलेक्ट दिखाऊं टॉप जितना भी हमको चाहिए, जितना भी हाई, यहाँ पे क्या होगा, मान लीजिए थर्ड हाईएस्ट सैलरी बोला गया है तो सिलेक्ट टॉप थ्री, उसके बाद आपको जो भी दिखाना है वो फ्रॉम जिस टेबल से दिखाना है वो, और ऑर्डर वाइज ध्यान रखिएगा कि आपका सैलरी के ऊपर में डिसेंडिंग ऑर्डर होगा, ठीक है। इसको हम लोग सब क्वेरी बनाएंगे। सब क्वेरी बनाने के बाद इसमें से हम लोग सर्च करेंगे टॉप वन, यहाँ पे हमेशा वन ही होगा, ठीक है। किसमें से सर्च कर रहे हैं, इसमें से, और असेंडिंग ऑर्डर किस पे होगा, ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर करेंगे तो यहाँ पे हमको टॉप nth highest salary मिल जाएगा। तो आशा करते हैं कि आपको ये चीज समझ में आ गया है, ठीक है। अगर आपको सीक्वल्स के इंटरव्यू, सी शार्प का इंटरव्यू या आपका कोई और चीज़ भी आपको जानने का आ, चाहता है चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। सी शार्प के ऊपर में सीक्वल, इंटरव्यू क्वेश्चन, पाइथन, आपका एमवीसी है, एपीआई है। अब मैं कोर स्टार्ट करने वाला हूँ, ASP dot net core with entity framework six. तो आप अगर उसे पढ़ना चाहते हैं, आप उस एंटिटी आप ASP dot net core को सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए। बहुत जल्द ही मैं सीरीज स्टार्ट करूंगा तो आप उसका लाभ उठा पाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, have a nice day.